पैनिक मत होना अगर आपके अकाउंट में वो दिखाई दिया कि please provide your JCT number, आपको JCT नंबर अप्लाई करना ही पड़ेगा। अक्टूबर फर्स्ट 2023 से क्वालिफाइड इनवॉइस रिटेंशन सिस्टम चालू होने वाला है। तो वो क्या है हम डिटेल में देखने वाले हैं। JCT नंबर के जापान Consumption Tax. अगर आपके पास अमेज़न अकाउंट है, आपके अकाउंट में ऐसे दिखाई देगा होगा कि please put your JCT number, Japan Consumption Tax number. और अगर अभी तक आप अमेज़न पे सेल नहीं कर रहे हैं और करना सोच रहे हैं तो बाद में आपको भी ये आ सकता है। तो मेक श्योर ये वीडियो को एंड तक देखो, पूरी एबीसीडी हम बात करने वाले हैं JCT की, यानी कि जापान Consumption Tax. अभी तक तक क्या था कि जब बायर आपके अकाउंट से जो परचेस करता था, मैं इजी लैंग्वेज में बताने की कोशिश कर रहा हूँ, बायर परचेस करता है आपका प्रोडक्ट, उस प्रोडक्ट के प्राइस के अंदर Consumption Tax होता है। जैसे कि अगर लेट से 3000 को कोई बायर आपका प्रोडक्ट परचेस करता है तो उसमें से टेन परसेंट, अबाउट टेन परसेंट आपका Consumption Tax होता है। तो अमेज़न बायर को क्या बोलता है, भाई देखो ये 2700 प्रोडक्ट की प्राइस है और 300 आपको उसके ऊपर टैक्स देना पड़ेगा। तो अमेज़न आपके लिए क्या करता है, टैक्स कलेक्ट करता है, यानी कि 3000 को प्रोडक्ट कस्टमर को मिलता है। अभी तक तो क्या हो रहा था कि buyer can get JCT input credit when their invoices do not display the JCT number. JCT number अभी तक नहीं था, राइट? तो बायर जो प्रोडक्ट परचेस करने के बाद जो इनवॉइस मिलती थी वो इनवॉइस टैक्स डिडक्शन के लिए यूज करते थे। फ्रॉम अक्टूबर 2023 में जो इनवॉइस के ऊपर JCT नंबर नहीं है वो इनवॉइस बायर टैक्स डिडक्शन के लिए यूज नहीं कर सकता। अभी क्या होगा, अगर सेलर के पास JCT नंबर नहीं है तो बायर की टैक्स लायबिलिटी बढ़ेगी, यानी कि बायर को ज्यादा टैक्स पे करना पड़ेगा। अगर बायर को उनको टैक्स डिडक्शन के लिए इनवॉइस चाहिए तो वो किससे परचेस करेंगे, जिसके पास JCT नंबर है। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि JCT नंबर का इंपैक्ट क्या हो सकता है, राइट? अभी बहुत सारे लोग ऐसे बोलोगे कि क्या ये JCT नंबर मुझे कंपलसरी डालना है, राइट? और अगर डालना है तो क्या मैं अप्लाई कैसे करूं? अगर आपके बेस पीरियड में, बेस पीरियड का मतलब let's say अगर आप इंडिविजुअल हैं तो जनवरी से दिसंबर तक आपका एक पूरा फाइनेंशियल ईयर होता है, राइट? उस ईयर के अंदर अगर जापान के अंदर आपके 10 मिलियन से ज्यादा सेल्स हैं तो आपको JCT नंबर अप्लाई करना ही पड़ेगा, that's compulsory. अगर आपने एक साल के अंदर 10 मिलियन नहीं क्रॉस किया है then you don't have to register for the JCT number. अगर आपके पास JCT नंबर है तो क्वालिफाइड इनवॉइस आप इश्यू कर सकते हैं, बायर वो खरीदेगा तो उसके ऊपर JCT नंबर आएगा, JCT नंबर है तो उसको टैक्स क्रेडिट मिल सकता है। अभी तक वो विदाउट JCT नंबर बायर को टैक्स क्रेडिट मिलता था, इसके बाद जब वो इनवॉइस के ऊपर JCT नंबर आएगा तभी बायर को टैक्स क्रेडिट मिलेगा। तो जो बायर को टैक्स क्रेडिट चाहिए वो बायर JCT नंबर वाले जो रजिस्टर वाले लोग हैं, सेलर हैं, उनसे खरीदेगा। अगर आपके पास JCT नंबर नहीं है, हो सकता है सेल्स में इंपैक्ट पड़े। Who can apply for the JCT number? तो एक बात तो आपको पता चली होगी, अगर आपको बेस पीरियड में जो फाइनेंशियल ईयर है आपका, उसमें अगर जनवरी से दिसंबर तक आपके जापान के अंदर 10 मिलियन से ज्यादा अगर सेल है जरूरी नहीं कि वो सिर्फ अमेजॉन, बाकी सब मिला के अगर आपके 10 मिलियन है तो आप क्या हो गए, जेसीटी ऑब्लिगेटेड सेलर। और अगर आपके 10 मिलियन नहीं तो आप बन गए JCT non obligated seller. Super simple है। जेसीटी ऑब्लिगेटेड सेलर का मतलब 10 मिलियन से ज़्यादा बिजनेस किया है उन्होंने एक साल के अंदर, और नॉन ऑब्लिगेटेड का मतलब एक साल में उन्होंने नहीं किया है। तो अगर आप नॉन ऑब्लिगेटेड हैं, you don't have to really apply. लेकिन अमेजॉन क्या बोलता है, अगर आप नॉन ऑब्लिगेटेड सेलर भी हो तभी भी अगर आप जेसीटी के लिए अप्लाई करते हो तो आप इनवॉइस इश्यू कर सकते हैं बायर को। तो जो बायर को टैक्स क्रेडिट चाहिए वो बायर आपसे खरीदेगा। Super simple. तो जेसीटी नंबर के बारे में आपको पता चला होगा। अभी जेसीटी नंबर अगर आपको अप्लाई करना है, उसका इंग्लिश सपोर्ट भी है, आप अमेजॉन अकाउंट के अंदर जा सकते हैं, वहाँ इंग्लिश सपोर्ट की लिंक भी दिया है उन्होंने। नहीं, आप खुद भी अप्लाई कर सकते हैं। मेरे केस में मेरे सीए ने अप्लाई किया था, मैं खुद भी कर सकता हूँ। It's not difficult at all. आप, आपको नेशनल टैक्स एजेंसी के वेबसाइट पे जाना है और अमेजॉन के सेलर सेंटर के अंदर उसकी लिंक भी है। अगर चाहो तो मैं उसके लिंक वीडियो के नीचे भी डिस्क्रिप्शन में दूंगा। जरूरी नहीं आपको, it's not compulsory to do the JCT number. Please understand, this is the bottom line. Because इसीलिए आप वेट करते होंगे भाई क्या मुझे डालना पड़ेगा। No, if you don't put the JCT number what will happen, you are the JCT non obligated seller, correct. अगर आपके 10 मिलियन के अंदर है तो, अगर आपके 10 मिलियन के ऊपर सेल है तो आपको करना पड़ेगा। और most of the people who are watching this video, either उन्होंने कभी स्टार्ट नहीं किया होगा और स्टार्ट कर रहे थे 10 मिलियन तो नहीं क्रॉस किया होगा। अगर किया है तो then you need the JCT number. तो अभी क्या देखेंगे, अभी हम देखेंगे कि जेसीटी नंबर अगर आपको मिला तो सबमिट कैसे करते हैं। तो मैं मेरे अकाउंट के अंदर जाता हूँ, यहाँ ये है मेरा अकाउंट और इसके अंदर अभी ये मॉर्निंग में साढ़े छः बजे रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस वीडियो को, ओके। अब यहाँ देखो एक्शन ऑन वन सेलेक्टेड, यहाँ है provide your JCT number, right. तो यहाँ मैं क्लिक करूंगा प्रोवाइड now पे। जैसे मैं प्रोवाइड now पे क्लिक करता हूँ, यहाँ आ रहा है कि आपको यहाँ जेसीटी नंबर टाइप करना पड़ेगा, राइट। तो मेरे पास भी अभी नहीं है क्योंकि वो आने वाला है, जब आएगा तब मैं करूंगा। और उसके बाद नीचे आना यहाँ और यहाँ आकर सेव सेटिंग करना। तो अभी ये भी आपको पता चला कैसे आपको सबमिट करना है। अप्लाई करने के लिए आप वो लिंक पे ऊपर क्लिक कर सकते हैं और आप खुद भी जा सकते हैं अगर जापान में हैं तो, नहीं तो इंग्लिश सपोर्ट भी है, उनको कांटेक्ट कर सकते हैं, जेसीटी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप नॉन ऑब्लिगेटेड सेलर रहते हो, why you are caring about this, right. So I hope आपको समझ में आया होगा what is JCT, JCT कैसे करते हैं, कैसे यूज होता है, क्या आपको जरूरी है, नहीं जरूरी है। तो पैनिक मत होना अगर आपके अकाउंट में वो दिखाई दिया कि please provide your JCT number. तो कभी-कभी लोग, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन आए रहे थे कि क्या करें हमें, मेरे स्टूडेंट की भी क्वेश्चन आए थे। तो मैंने जब सीए से कांटेक्ट किया, उन्होंने सब चीज़ें बताई, बाद में मैंने थोड़ा रिसर्च किया, उसके बाद ये मुझे इन्फॉर्मेशन पता चली और वो इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस चैनल के ऊपर देने की कोशिश कर रहा हूँ। So I hope you like this video, like करो, सब्सक्राइब करो। और दूसरी बात, अभी मेरा product selection formula PSF course बहुत ही जल्द आने वाला है। मैं डेट डिक्लेयर नहीं कर रहा हूँ अभी तक, लेकिन बहुत जल्द वो आने वाला है। आप अगर चाहो तो मेरे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक होगी, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। जो जो लोग अप्लाई करेंगे उसको फ्लैट 50% डिस्काउंट मैं देने वाला हूँ फर्स्ट 25 मेंबर्स के लिए। तो मेक श्योर आप उसको रजिस्टर करें। बहुत ही जल्द वो ट्रेनिंग प्रोग्राम आने वाला है और इसके ऊपर मैं आपको अपडेट करते रहूँगा। INSTAGRAM के ऊपर अगर आपने मुझे फॉलो नहीं किया तो वहाँ फॉलो करें। और Amazon FBA Japan के रिलेटेड जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए आप इस, इस चैनल के ऊपर अप टू डेट रहेंगे। So that's it for this video guys, and I will see you in the next video.